हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope you doing absolutely fine. दोस्तों, हम महिलाएं तो हर रोज़ काम करती है किचन में, लेकिन कुछ काम करते करते इतना ज़्यादा समय लग जाता है, साथ ही साथ मेहनत भी बहुत ज़्यादा लगती है। तो आज मैं फिर लेकर आई हूँ कुछ ऐसे ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स और ऐसे ऐसे कुछ घरेलू जुगाड़ जिनके इस्तेमाल से आपके मुश्किल से मुश्किल काम तो बेहद ही आसान होने ही वाले हैं, साथ ही साथ आपकी ढेर सारे समय और पैसे की भी बचत होगी। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए फटाफट से शुरू कर लेते हैं आज के इस यूजफुल वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों, जब कभी भी हम महीनों के महीने का राशन भरते हैं, बाज़ार से लेकर आते हैं, तो हम एक गलती ज़रूर करते हैं जिसकी वजह से हमारा राशन तो ख़राब होता ही है, साथ ही साथ उसमें लगे पैसे भी बर्बाद हो जाते हैं। तो उसके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू जुगाड़ लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। अगर आप हाउसवाइफ हैं तब तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि ये वाली वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। जब कभी भी हम दाल वगैरह लेकर आते हैं मार्केट से, आपने हमेशा देखा होगा उसमें बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं, और ख़ास करके अगर बारिश का सीज़न हो तब तो ये कीड़े लगने ही लगने हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसे तीन तरीके जिसको आप बहुत ही आसानी से घर पर कर सकते हैं। जो भी तरीका आपको अच्छा लगे ना, उस तरीके का इस्तेमाल करके आप अपनी दालों को लंबे समय तक फ्रेश रख सकते हैं, कीड़ों से बचाए रख सकते हैं। आपको क्या करना है, सरसों का तेल लेना है और थोड़ी सी उसमें हल्दी मिला लेनी है। ये वही हल्दी है जो हम खाने पीने की चीज़ों में इस्तेमाल करते हैं। मिक्स कर लीजिए दोनों चीज़ों को अच्छे से और ध्यान रखिएगा कि हल्दी जो है पाउडर फॉर्म में ही होनी चाहिए। अब इस दाल में हल्दी और तेल जो हमने मिला करके रखा है उसकी दो तीन चम्मच आप डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए अच्छी तरीके से, ताकि हर एक दाने को हल्दी और तेल की कोटिंग हो सके। बरसों से ही दोस्तों ये तरीके का इस्तेमाल करते आ रहे हैं हमारी दादी नानी के ज़माने से ही। शहरों में तो आजकल ये चीज़ें हम भूलते आ रहे हैं, लेकिन गाँव में तो आज भी इसका इस्तेमाल करते हैं लोग, जिससे कि दालों को बहुत लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है और कीड़ों से बचाया जा सकता है। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिए हैं दालों को तेल और हल्दी के साथ। अब मिक्स करने के बाद आप इसे किसी भी डब्बे में, एयरटाइट डब्बे में स्टोर करके रख दीजिए। अब दूसरा तरीका है स्टोर करने का। अब मैं यहाँ पे जो दाल ले रही हूँ वो है मूंग की दाल। तो ये तो मैं मूंग की दाल के साथ कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो कोई भी दालों के साथ में कर सकते हैं इसे। आप ले लीजिए कुछ लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियों का छिलका मैंने नहीं निकाला है, छिलकों के साथ ही आपको लेना है। कुछ सात से आठ लहसुन की कलियाँ आप ले लें और लहसुन की कलियों को दाल में डालने से कीड़े जल्दी नहीं लगते हैं। और तीसरा तरीका एक और है जिसका इस्तेमाल से आपके दालों में कीड़े नहीं लगेंगे, जो कि बिल्कुल नेचुरल तरीका है। दोस्तों, आप अपनी दालों को ना बीच-बीच में धूप दिखाते रहिए, जिससे इसमें किसी भी तरीके की नमी नहीं आएगी और नमी आई भी होगी तो वो ख़त्म हो जाएगी। अब बढ़ते हैं हम अपनी अगली ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों, गेहूं का आटा तो हम सबके घर पे होता है, हम सभी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आप सभी लोग ये जानते होंगे, जब भी हम बहुत दिन के लिए बाहर जाते हैं, पंद्रह बीस दिनों के लिए, एक महीने के लिए, कभी गांव वगैरह चले जाते हैं, तो हम ये जो आटा घर पे छोड़ के जाते हैं, आपने देखा होगा आटे में बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं। और बरसात के मौसम में तो ये खास करके बहुत जल्दी हो जाता है, कीड़े जल्दी लगने लगते हैं। तो यहाँ पर आटे में कीड़े ना, ना लगे उसके लिए दो तरीके मैं आपको बताऊंगी। आप ले लीजिए एक छोटा चम्मच नमक यहाँ पर लिया है टेबल सॉल्ट, जो हम नॉर्मल खाने पीने की चीज़ों में इस्तेमाल करते हैं। तो आप ज़्यादा दिन तक यदि बाहर जा रहे हैं ना तो आप थोड़ा सा नमक डाल के जाइए अपने आटे में, क्योंकि नमक वाले आटे में ना कभी भी कीड़े नहीं लगते हैं। दूसरा तरीका ये है कि बरसात के दिन चल रहे हैं और ऐसे में अगर आपको बाहर जाना पड़े या ना भी जाना पड़े और अगर आपको लगता है कि आपके आटे में कीड़े लग सकते हैं तो आप एक कटोरी में चावल लेके आटे वाले डिब्बे में रख दीजिए और ढक्कन लगा दीजिए, तो इसमें बिल्कुल भी कीड़े नहीं लगेंगे।
और थोड़ी बहुत नमी भी आई होगी आटे में, तो चावल के दाने जो है वो उसको ऑब्जॉर्व कर लेते हैं। अगली ट्रिक में दोस्तों मैं आपको बताऊंगी कि आपको न्यूज़पेपर पे हार्पिक डालना क्यों ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक बर्तन और उसमें न्यूज़पेपर को टुकड़े करके मैं इसमें डाल रही हूँ हार्पिक के साथ। आपको बर्तन ऐसा लेना है जो आप खाने पीने की चीज़ों में इस्तेमाल ना करते हो और ख़ास करके स्टील का बर्तन आपको नहीं लेना है। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर से और हार्पिक आप मिला लीजिए इसमें। अब इसमें आप मिला लीजिए थोड़ा सा पानी ताकि न्यूज़पेपर जो है पानी में डिप हो जाए। ज़्यादा पानी ना आपको नहीं मिलाना है, थोड़ा ही मिलाना है। इसके बाद आपको प्लास्टिक का यहाँ पर ग्लव्स इस्तेमाल करना है या फिर आप कोई प्लास्टिक की पन्नी जो होती है वो भी आप हाथ में पहन सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पर हार्पिक का इस्तेमाल करा है, इसके लिए डायरेक्ट आप हार्पिक में हाथ ना डालें। अब दो मिनट इस सोल्यूशन को ऐसे ही आप छोड़ दीजिए। हम सबके घर में मिक्सी का जार तो होता ही है और मिक्सी के जार को ना अक्सर हम सामने से क्लीन तो कर लेते हैं, लेकिन नीचे साइड से उसको हम क्लीन नहीं करते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत जल्दी गंदा होने लगता है। हम नॉर्मली ऊपर से क्लीन कर देते हैं रोज़ाना, लेकिन हमारा नीचे की तरफ ना ध्यान नहीं जाता है और फिर मसाले चटनी जो भी हम इसमें पीसते हैं ना धीरे धीरे करके इसमें जमने लगता है। और ऐसे में यदि आप इसको नॉर्मली क्लीन करने जाएंगे तो ये क्लीन तो होने से रहा। और इस वाले ट्रिक से यदि आप इसको क्लीन करते हैं ना तो आप देखिएगा इसकी क्लीनिंग कितनी ज़बरदस्त होती है। तो हार्पिक का जो पानी है थोड़ा सा मैं इसमें डाल देती हूँ ताकि क्लीनिंग और भी अच्छी हो। आपको बिल्कुल भी ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ही आसानी से ये सारे दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। दोस्तों मैं एक हार्पिक की बॉटल हम हमेशा अपने किचन में रखती ही हूँ और एक जो है टॉयलेट में होती है क्लीन करने के लिए टॉयलेट, लेकिन जो मैं किचन वाली यूज़ करती हूँ ना हमेशा मैं अपने टाइल्स वगैरह क्लीन करने के लिए, कुछ ऐसी चीज़ें क्लीन करने के लिए जिसकी क्लीनिंग बहुत आसानी से नहीं होती है, तो एक बॉटल हमेशा किचन में अलग से मैं रखती हूँ। ये देखिए देखते ही देखते सारे दाग धब्बे कितनी आसानी से क्लीन हो रहे हैं। तो ऐसे में जितने भी जार आपके घर पे है ना मिक्सर वाले, तो उसको इस तरीके से आप क्लीन करके देखिए, चाहे जितना भी पुराना दाग धब्बा हो सब ख़त्म हो जाएगा, सब निकल जाएगा। वैसे तो सारी गंदगी जो है ऑलमोस्ट निकल चुकी है, लेकिन थोड़ी बहुत अगर कोने कोने में रह गई होगी तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक टूथब्रश ले लिया है पुराना वाला। उसको सोल्यूशन में डिप करके आप अच्छी तरीके से एक बार घुमा लीजिए ताकि जितनी भी कोने कोने में गंदगी हो सारी निकल जाए। और इसको मैं आपको वॉश करके बताती हूँ, आप खुद देखिएगा इसका रिजल्ट कितना ज़बरदस्त आया है। ये देखिए दोस्तों हमारा मिक्सी वाला जार जो है कितना अच्छी तरीके से क्लीन हो गया है, बिल्कुल आपके सामने मैंने करके बताया आपको क्लीन। अगला चीज़ जो है दोस्तों, हमारा जो बाथरूम वाला मग होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा गंदा मैला हो जाता है, पानी के दाग उसमें लग जाते हैं और ये पानी के दाग जो आसानी से तो जाते बिल्कुल भी नहीं है और दिखने में बहुत गंदा लगता है। तो आप इसी हार्पिक और न्यूज़पेपर वाले सोल्यूशन से इसको आसानी से क्लीन कर सकते हैं। देखिए जहाँ जहाँ मैं क्लीन कर रही हूँ वहाँ वहाँ ये जो बिल्कुल दाग धब्बे सारे निकल रहे हैं बहुत आसानी से और तेज़ी से। दोस्तों मेरी इस वीडियो को आप दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगले वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको थैंक्स बोल सकूँ। तो मैंने यहाँ पे जो हार्पिक और न्यूज़पेपर का सिंगल यूज़ नहीं करा है, क्योंकि टॉयलेट को साफ़ करने के अलावा अगर आप किसी और चीज़ को साफ़ कर रहे हैं ना तो आपको सिंगल यूज़ नहीं करना है, कोई ना कोई दूसरी चीज़ भी आपको साफ़ करने के लिए साथ में लेनी है। मिक्सी को भी जो हमने क्लीन करा था वो मिक्सी के अंदर आपको क्लीन नहीं करना है, पीछे साइड में जो प्लास्टिक वाला पोर्शन है ना केवल उसी को आपको इससे क्लीन करना है। तो यहाँ पर आप क्लीनिंग करने के लिए ना केवल आपको हार्पिक का इस्तेमाल नहीं करना है, कोई ना कोई और चीज़ भी आपको लेनी है साथ में, जैसे न्यूज़पेपर है या दूध के साथ भी आप इसे क्लीन कर सकते हैं, आटे के साथ भी आप क्लीन कर सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके साथ में आप हार्पिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। मग के साथ साथ आप बकेट वगैरह भी इस सोल्यूशन से क्लीन कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्स्ट्रा सोल्यूशन बच जाए तो बकेट वगैरह भी आप क्लीन कर लीजिए, क्योंकि मग के साथ साथ ना हमारी बकेट वगैरह भी बहुत जल्दी गंदी हो जाती है पानी के दाग धब्बे लगने की वजह से, और वो जो है दाग धब्बे ना आसानी से निकलते भी नहीं हैं। अब मैं इसे भी आपको वॉश करके बताती हूँ तो खुद आपको रिजल्ट सामने सामने पता लग जाएंगे दोस्तों। ये देखिए हमारा जो मग है वाइट कलर का था, कितना जल, कितना ज़्यादा गंदा दिख रहा था, अब कितना अच्छे तरीके से क्लीन हो गया है। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे ज़बरदस्त छोटे-छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स जिनके इस्तेमाल से आप अपने मुश्किल से मुश्किल कामों को भी बेहद ही आसान बना सकते हैं। इन ट्रिक्स को यदि आप इस्तेमाल कर लेते हैं आपकी लाइफ तो आसान होती है, साथ ही साथ आपके ढेर सारे पैसे और समय की भी बचत होती है। उम्मीद करती हूँ आपको हमेशा की तरह ये सारी ट्रिक्स पसंद आई होगी। वीडियो आपको यदि थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।